हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं मोनिका झाझड़िया आज आपका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल career bnao पर। देखो, अपनी पांच टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं और फाइव स्टार अपने कंप्लीट हो चुके हैं। अभी आज मैं लेके आई हूँ मेमोरी एक्सप्रेस। नाम देख के समझ गए होंगे कि भाई मेमोरी से रिलेटेड है, और मेमोरी से रिलेटेड क्या है? क्वेश्चन बैंक। कौन सा? Super fifty question bank. Memory से घुमा फिरा के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं जीरो टू हंड्रेड लेवल तक सारे क्वेश्चंस आ गए हैं। अगर उनकी लैंग्वेज भी चेंज हुई है तो वो क्वेश्चंस भी मैंने डाल दिए हैं। उसके अलावा शायद मैंने थर्टी क्वेश्चन पहले करवा दिए, थर्टी या फोर्टी क्वेश्चन करवा दिए हैं मैंने क्लास के साथ साथ में। पचास क्वेश्चन ये है, एक चैप्टर से नब्बे क्वेश्चन का मतलब आप समझ रहे हो, इससे बाहर तो कुछ आने का चांस ही नहीं है। ठीक है, इसके साथ अपन जैसे ये क्वेश्चन करेंगे अपना पूरा चैप्टर रिवाइज भी हो जाएगा, और फिर ये भी नहीं बोल सकते कि भाई क्वेश्चन बाहर से आ गया। देखो अब थोड़ी बहुत लैंग्वेज चेंज हो जाएगी, उसमें तो मैं कुछ नहीं कर सकती, बाकी का इनसे बाहर कुछ नहीं आएगा। ठीक है, आज टाइम ना वेस्ट करते हुए क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अपना पहला क्वेश्चन है, बिजली बंद कर दिए जाने के बाद जो स्टोरेज अपना डाटा रखती है उसे क्या कहते हैं? मतलब अगर लाइट चली जाए, इलेक्ट्रिसिटी पास होना बंद हो जाए, या फिर अचानक से चलते चलते कंप्यूटर या आपका सिस्टम है वो बंद हो जाए, उसके बाद में उसके बाद में भी आपका डाटा स्टोर रहे, मतलब इरेज ना हो, उसे क्या बोलेंगे? Volatile storage, non volatile storage, sequential storage या डायरेक्ट स्टोरेज। तो मैंने क्या बताया था, आपकी जो रोम है, क्या है? रोम है, वो क्या है? नॉन वोलेटाइल है, नॉन वोलेटाइल है, नॉन वोलेटाइल है, या फिर बोले इसके अंदर डेटा आपका परमानेंटली सेव होता है। क्या होता है? परमानेंटली। जब तक आप डेटा को खुद इरेज नहीं करते तब तक आपका डेटा इरेज नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, नॉन वोलेटाइल स्टोरेज, क्योंकि हमें यही पूछा है कि लाइट जाने के बाद में भी, इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो रही है उसके बाद में भी अगर डाटा स्टोर रहता है वो क्या कहलाता है? वो आपका नॉन वोलेटाइल स्टोरेज कहलाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, कंप्यूटर डेटा को क्या कहते हैं? जो कंप्यूटर का डाटा है उसको हम क्या कहेंगे? क्या उसे प्रेजेंट कहेंगे? प्रेजेंट का मतलब अपन वो भी बोलते हैं ना कि आप प्रेजेंटेशन देना, या फिर कोई आप फाइल तैयार करते हैं, या फिर आप कोई मॉडल तैयार करते हैं उसको आप प्रेजेंट करते हैं, दिखाते हैं, क्या वो होगा? क्या स्टोर होगा, क्या इनपुट होगा या आउटपुट होगा?
तो देखो इनपुट और आउटपुट अपना अभी हुआ नहीं है, हार्डवेयर के बाद में अपना इनपुट आउटपुट आएगा, उसके अंदर अपन ये इनपुट और आउटपुट के बारे में जानेंगे। उसके अलावा इनपुट आउटपुट मैंने बताया ही था कि भाई जो इनपुट क्या होते हैं, जो अंदर डेटा को दे या फिर इनपुट करें, आउटपुट क्या होंगे जो अपन को प्रोसेस होने के बाद में डेटा को प्रोवाइड करवाए, वो आपके आउटपुट हो जाते हैं। तो ये ऑप्शन तो यही आपके कैंसिल आउट हो जाते हैं। बचा प्रेजेंट और स्टोर। तो प्रेजेंट करना क्या, दिखाना या फिर मतलब आपको आउटपुट देता है, वो कंप्यूटर का डेटा होता है या फिर उसके अंदर स्टोर होता है कंप्यूटर का। तो जब मैंने ये क्लास पढ़ाई थी आपको तो उसमें मैंने बताया था कि कंप्यूटर के अंदर डेटा क्या होता है, स्टोर होता है। तो आपका बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी स्थायी मेमोरी है? पहले क्वेश्चन से रिलेटेड है लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज बदल दी गई थी, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया था। अब ऐसे ही क्वेश्चन घूम के आ जाए तो आप लोग तो सीधा आके बोलो मैम आपने पढ़ाया उसमें से नहीं आया था, लेकिन देख आप एक बार देखिए पहला क्वेश्चन और तीसरे क्वेश्चन में क्या अंतर है, कोई अंतर नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन घुमाया गया है। निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी स्थायी मेमोरी है, परमानेंट मेमोरी है या फिर बोले नॉन वोलेटाइल मेमोरी है। इस वर्ड को आप जैसे अपन इंग्लिश में एंटोनिम सिनोनिम याद करते हैं वैसे स्थायी के सिनोनिम याद कर लीजिए। स्थायी, नॉन वोलेटाइल। नॉन वोलेटाइल और वोलेटाइल में कंफ्यूज हो जाओगे तो नॉन वोलेटाइल को ऐसे याद रखना है, नॉन यानी नहीं, वोलेटाइल मतलब इरेज नहीं होता है ना, और वोलेटाइल का मतलब इरेज हो जाता है, तो नॉन का मतलब नहीं होता, ऐसे याद रखना है। नहीं होता मतलब वो स्थायी रहता है, तो स्थायी है वो नॉन वोलेटाइल हो जाएगा, उसके अलावा आपका परमानेंट हो जाएगा, ठीक है। तो बताओ कौन सी है इनमें से जो स्थायी मेमोरी है? क्या वो रैम है? रैम की फुल फॉर्म क्या बताई थी? रैम की फुल फॉर्म क्या थी? Random access memory. रोम की फुल फॉर्म क्या थी? रोम की फुल फॉर्म थी रीड ओनली मेमोरी। तो मैंने क्या बताया था, अगर आप अभी मेरी क्लास देख रहे हैं, मतलब अभी हाथों हाथ या फिर कोई भी आप डाटा अंदर डालते हैं कंप्यूटर के अंदर, कोई इनपुट देते हैं या फिर प्रोसेस होता है, वो किस में होता है? वो रैम में होता है। मतलब प्रेजेंट टाइम में जो चीज़ होती है वो किस में होती है? रैम में होती है। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद में भी जो डेटा स्टोर रहता है या फिर जिसको अपन परमानेंटली स्टोर कर देते हैं किसी चीज़ को, तो वो कहाँ जाके या फिर स्थायी या नॉन वोलेटाइल है, वो कौन सी मेमोरी हो जाती है आपकी? रोम हो जाती है। कौन सी हो जाती है? रोम। इनमें कंफ्यूज मत होना रैम और रोम में। रैम में डेटा स्टोर नहीं होता। रैम का मतलब है जो आपका प्रेजेंट टाइम में जो भी सिस्टम में चल रहा है वो रैम में चल रहा है। इसके अलावा आप जो किसी चीज़ को सेव करते हैं या इंस्टॉल कर लेते हैं वो चीज़ें आपकी रोम में चली जाती हैं।
चलो अगला क्वेश्चन है, सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? क्या वो आपकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है, क्या उसे डाउनलोड करना कहते हैं, क्या उसे स्टोरेज कहते हैं, या फिर इंस्टॉलेशन कहते हैं? अपन कोई भी चीज़ है, या फिर ऐसे मान लीजिए आपके पास कोई पेन ड्राइव है, है ना, पेन ड्राइव में आप कोई मतलब ऐप वगैरह कुछ भी लेके आते हैं, या फिर कुछ कोई ऐप आप लोगों को इंस्टॉल करना है या फिर अंदर डालना है कंप्यूटर के, तो उसको आप कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं या डाउनलोड बोलते हैं। देखो आपके फ़ोन के अंदर आता है कि भाई इस चीज़ को आप बार बार बोलते हैं इंस्टॉल कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, है ना। तो आपका जो सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया है उसको आप सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में कॉपी करेंगे तो उसको आप क्या बोलेंगे, उसको आप इंस्टॉल करना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंस्टॉल करना। अगर बात करें निम्नलिखित में से कौन, कौन सी मेमोरी का भाग है, कौन सा है भैया, कौन सा मेमोरी का भाग है? रैम, पेन ड्राइव, सीपीयू या लेन? लेन क्या होती है आपकी? लेन हो जाता है एक ए, नेटवर्क एरिया है जिसको अपन बोलते हैं लोकल एरिया नेटवर्क। तो मैंने आपको मेमोरी के दो प्रकार बताए थे, ठीक है। वो दो प्रकार कौन से थे? वो थे आपके रैम एंड रोम, ठीक है। तो इनमें से कौन सा नाम आपको दे रखा है? देखो सीपीयू तो नहीं होगा, ये आपके हार्ड ड्राइव में आ जाते हैं, पेन ड्राइव नहीं होगा। उसके अलावा क्या होगा? आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, आपका रैम हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अपना, जब कोई यूजर, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, जब कोई यूजर डॉक्यूमेंट पर कार्य करता है तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ स्टोर होता है? प्रेजेंट टाइम में वो डॉक्यूमेंट पे काम कर रहा है। पहली चीज तो इसने यही बता दी कि वो यूजर डॉक्यूमेंट पर कार्य करता है, मतलब प्रेजेंट टाइम कर रहा है। जैसे कि आप क्लास ले रहे हैं तो कहाँ लेते हैं? रैम में लेते हैं। दूसरी चीज इसने ये भी बता दी, डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से, अस्थायी के आप सिनोनिम्स लिख लीजिए, वोलेटाइल, वोलेटाइल या फिर टेम्परेरी, ये तीन वर्ड आएंगे क्वेश्चन में, इन तीनों में कंफ्यूज हो जाओगे तो आप इनको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन में कोई चेंजमेंट नहीं आएगा, बस यही आता है। अस्थाई पूछ लेता है, वोलेटाइल पूछ लेता है, या फिर आपको टेम्परेरी पूछ लेता है। तो कौन सी हो जाती है आपकी? रैम हो जाती है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, कम्प्यूटर में कितने प्रकार की मेमोरी पाई जाती है? ये चीज भी मैंने अभी क्लास शुरू होने के बाद में दो बार रिपीट कर दी है। कम्प्यूटर में मैंने कितने प्रकार की मेमोरी बताई थी? दो प्रकार की मेमोरी होती है, कौन सी आपकी? रैम या रोम। तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन कम्प्यूटर के स्टोरेज डिवाइस होते हैं? कौन से निम्नलिखित में से कौन से कम्प्यूटर के स्टोरेज डिवाइस होते हैं? क्या अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, क्या माउस होता है, क्या कंट्रोल, कंट्रोल का संकलन होता है, या फिर रैम होता है? अर्थमेटिक लॉजिक होगा? नहीं, इसका स्टोरेज से रिलेटेड कोई नहीं है, प्रोसेस में काम आता है। आपकी जो कैलकुलेशंस होती हैं वो आपकी एएलयू में सोल्व की जाती हैं, है ना। तो आपकी जो इनपुट कैलकुलेशन में आती है वो एएलयू के थ्रू आपकी प्रोसेस होकर आपको आउटपुट में देते हैं। माउस, माउस आपका एक हार्डवेयर हो जाता है, तो ये भी स्टोरेज से कोई रिलेट नहीं करता। कंट्रोल का संकलन करना, मतलब आप किसी चीज को कंट्रोल कर रहे हैं या फिर कोई प्रोसेस करवा रहे हैं, इनपुट दे रहे हैं, तो इन इसमें भी आपका कोई भी स्टोरेज डिवाइस का चांस नहीं बन रहा। तो आपका ए, बी और डी तो ऐसे ही कैंसिल हो जाता है, आपका बचा रैम। सीधा हिट ना हो तो ऐसे काट के भी कर लेना, पर इतना टाइम देना नहीं है क्योंकि आपके दिल्ली पुलिस में सौ क्वेश्चन आते हैं, उनमें अगर आप ऐसे काट काट के करोगे, सोच सोच के करोगे, तो बाकी के नब्बे क्वेश्चन कौन करेगा, है ना। तो एकदम फटाफट ऐसे रट लो कि बस क्वेश्चन देखा नहीं कि आंसर पे टिक, है ना। वो है ना student of the year movie है, उसके अंदर जय माता दी, जय माता दी, और फिर वो क्लास में टॉप करता है, वैसे करना है। लेकिन उस, उसने तो तुक्के मारे थे, अपन को तुक्के नहीं मारना, एकदम एग्जैक्ट आंसर्स टिप्स पे होने हैं अपने। तो भाई एक चैप्टर के आप अस्सी अस्सी क्वेश्चन लगा रहे हो, सत्तर सत्तर क्वेश्चन लगा रहे हो। अभी मेमोरी वाला है, छोटा सा चैप्टर है, ठीक है, इसके अंदर मैंने आपको अस्सी क्वेश्चन करवा रही हूँ, इसके बाहर क्या आएगा आप खुद सोच के देखो। एक चैप्टर से अस्सी क्वेश्चन कहीं नहीं मिलेंगे, बुक्स में भी नहीं मिलेंगे इतने, तो अलग अलग जगह से उठाए हुए हैं जो प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं सारे के सारे। अगर लैंग्वेज भी चेंज हुई है तो वो भी अभी इंक्लूड कर दिए हैं इसके अंदर, अभी इसके बाहर तो कुछ आने का चांस है नहीं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े।
कम्प्यूटर के किस भाग में डाटा एवं प्रोग्राम रखे जाते हैं? मतलब कम्प्यूटर का कोई ऐसा भाग जिसके अंदर आपका डेटा या प्रोग्राम रखा जाता है, उस भाग को हम क्या कहते हैं? क्या कहेंगे? क्या उसे प्रोसेसर कहेंगे, क्या हार्डवेयर कहेंगे, क्या मेमोरी कहेंगे, क्या सॉफ्टवेयर कहेंगे? तो भाई डेटा कहाँ जाके स्टोर होता है आपका? प्रोसेसर में होगा? बिल्कुल नहीं। प्रोसेस का मतलब क्या है? आपको आउटपुट प्रोवाइड करवाना। हार्डवेयर क्या होता है? आपको इनपुट या आउटपुट देना। सॉफ्टवेयर भी वही है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में मैंने आपको फर्क बताया था, जिनको आप टच नहीं कर सकते वो क्या है आपके सॉफ्टवेयर, मतलब आपके कंप्यूटर के अंदर ऑलरेडी कुछ ऐप वगैरह हैं, वो आपके सॉफ्टवेयर में काउंट होते हैं। ठीक है, बचा क्या? मेमोरी। तो स्टोरेज कहाँ होती है आपकी? मेमोरी में होती है। मैंने बोला था आपका ब्रेन एक मेमोरी है, जितना भी डाटा आप दिन दिनचर्या आपकी, वो सारी दिनचर्या आपके दिमाग में स्टोर हो जाती है। कई बार तो ऐसी ऐसी हो जाती है कि रात को नींद नहीं आती, सोचने लग जाते हो, क्योंकि वो दिमाग से निकलती नहीं है, है ना। तो आपका यहाँ ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है। मुख्य मेमोरी, मुख्य मेमोरी को अपन प्राइमरी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राइमरी। इसके अलावा प्राथमिक मेमोरी। देखो शब्द में अंतर आएगा, क्वेश्चन में वही है, बस शब्द का अंतर कर देंगे और आप क्वेश्चन छोड़ के आ जाओगे। उसके बाद में जब आके आंसर की मिलाओगे तब आपको दुख बड़ा होगा कि मैम ये क्वेश्चन तो आपने करवाया था, उस दिन हमने सिनोनिम्स याद नहीं किए थे। हम कंप्यूटर में देखो सिनोनिम्स भी पढ़ रहे हैं, जीके की तरह ट्रिक्स भी पढ़ रहे हैं, maths भी पढ़ रहे हैं, सब कुछ आ रहा है कंप्यूटर में। ठीक है, तो कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी होती है, क्या होती है आपकी? भीतरी, बाहरी, सहायक या इनमें से कोई नहीं। भीतरी का मतलब क्या होता है? जो पहले से उसके अंदर स्टोर की गई हो, आपकी रैम एंड रोम। बाहरी जो बाहर से प्रोवाइड करवाई गई हो, जैसे CD, DVD, pen drive, memory card, ठीक है, ये सब आपके बाहरी हो जाती है और बाहरी को अपन सहायक भी बोलते हैं। ठीक है, तो आपका भीतरी हो जाएगा इसमें, ये सारे ऑप्शंस कट जाएंगे। और आपकी जो भीतरी मेमोरी होती है, जो अंदर पहले से मौजूद होती है, उसको हम प्राइमरी मेमोरी, मुख्य मेमोरी या फिर प्राथमिक मेमोरी भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है?
आपकी फ्लॉपी डिस्क है वो किस प्रकार की मेमोरी है? क्या कंप्यूटर के अंदर पहले से वो प्रोवाइड करवाई जाती है या फिर उसको एज ए हेल्पर या फिर सहायता के लिए हम काम में लेते हैं, बाह्य मेमोरी होती है। तो देखो फ्लॉपी डिस्क बाहर से अपन प्रोवाइड करवाते हैं, ये चीज़ तो क्लियर है। तो क्या वो इंटरनल होगी? बिल्कुल नहीं होगी। इंटरनल क्या हो जाती है, जो पहले से अपन को मिल जाए, तो ए ऑप्शन यहाँ कट जाता है। वोलेटाइल, अभी आपको पूछा है किस प्रकार की मेमोरी है, आपको ये नहीं पूछा कि भाई वो डाटा स्टोर रखती है या नहीं रखती। उसमें आपको ये अगला ऑप्शन हो जाता है आपका एक्सटर्नल। तो फ्लॉपी डिस्क अपन बाहर से प्रोवाइड करवाते हैं तो क्या हो जाएगी, एक्सटर्नल। ठीक है, तो आपका बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, कौन सा कथन सत्य है? देखो भाई क्वेश्चन में अपन यहाँ कहाँ कंफ्यूज होते हैं, सत्य है या सत्य नहीं है। अपन क्वेश्चन पूरा पढ़ते नहीं है और आंसर क्लिक करने को दौड़ जाते हैं। ऐसा नहीं करना है, अपन को क्वेश्चन पूरी तरीके से पढ़ना है, पूरा अच्छे से देखना है कि भाई क्वेश्चन क्या है। अगर क्वेश्चन सही तरीके से पढ़ लिया तो आंसर्स को देखने की जरूरत नहीं है, फिर तो अपने आप दिमाग में आ जाएगा। हाँ भाई सत्य है सत्य तो जरूर देख लेना, कहीं आप अपने हिसाब से ही करके आ जाओ, है ना। तो पहला ऑप्शन है CD ROM drive expansion stalls में लगाए जाते हैं, स्लॉट्स, स्लॉट्स है, CD ROM drive expansion slot में लगाए जाते हैं। फ्लैश में प्रोग्राम स्थायी होते हैं। देखो फ्लैश मैंने पढ़ाया था कि फ्लैश का मतलब है थोड़ी देर के लिए, मतलब एक लाइट आना, ऐसे याद रख लेना, थोड़ी देर के लिए लाइट का आना, या फिर ऐसे बोले अपने मोबाइल है उस मोबाइल में अपन फ्लैश मेमोरी यूज करते हैं, मतलब कोई डाटा अपन, अपन ने अभी मान लीजिए अपनी फोटो क्लिक की, वो फोटो अपन को पसंद नहीं आई, अपन उसको डिलीट करके दूसरी फोटो क्लिक कर लेते हैं, मतलब कुछ देर बाद में अपन उसको इरेज भी कर सकते हैं, मतलब जब इच्छा हो तब इरेज कर सकते हैं। तो वो होती है आपकी फ्लैश मेमोरी। तो फ्लैश मेमोरी स्थायी तो नहीं होती, अस्थायी होती है। उसके अलावा रोम में प्रोग्राम स्थायी होते हैं, तो रैम में स्थायी होते हैं या रोम में, कंफ्यूजन यहाँ होगा। तो आपके रोम में प्रोग्राम स्थायी होते हैं। सीडी रोम में प्रोग्राम दोबारा लिखे जाते हैं नहीं। मैंने कल क्या बताया था, सीडी रोम में सिर्फ प्रोग्राम को पढ़ा जा सकता है, लेकिन वापस से उसमें चेंज नहीं होता। किसमें चेंज होता है वो आपका रीराइटेबल, सीडी रीराइटेबल में आप चेंजमेंट कर सकते हैं। तो आपका ऑप्शन फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ गलत हो जाता है, ऑप्शन सी आपका सही है, रोम एक स्थायी प्रोग्राम है।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है, रैंडम एक्सेस मेमोरी किसे कहा जाता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी, देखो रैंडम का आर पकड़ लो, एक्सेस का ए पकड़ लो, मेमोरी का एम पकड़ लो, आपका ऑप्शन नंबर एक। ऐसे भी क्वेश्चन आए थे एग्जाम में, देख लो। कंप्यूटर बंद होने पर स्पेस के कंटेंट निकल जाते हैं। किसके कंटेंट निकल जाते हैं कंप्यूटर बंद होते ही? भाई मतलब सीधी सी बात है, आपका कंटेंट या डाटा कहाँ स्टोर होता है? आपका मेमोरी में स्टोर होता है। मेमोरी दो प्रकार की मैंने बताई है, उनमें से एक तो इलेक्ट्रिसिटी पास होगी तब तब तक चलेगी, जैसे इलेक्ट्रिसिटी गई डेटा इरेज हो जाता है, उसका डेटा निकल जाता है, और एक में सेव रहता है। तो अगर डेटा निकलेगा तो किसका निकलेगा? इनपुट का नहीं, इनपुट तो अपन कोई कमांड दे रहे हैं वो है। आउटपुट जो कंप्यूटर हमें प्रोवाइड करवा रहा है वो है। सीपीयू, सीपीयू तो बेचारा आपके कंप्यूटर को मैनेज करता है। तो ये तीनों ऑप्शन ही यहाँ कट रहे हैं आपके, तो ऑप्शन हो जाता है डी। देखो इजी इजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाते ही क्लिक हो जाएंगे। एक एक लाइन आंसर्स में नहीं लिखाई जाती, नोट्स में नहीं लिखाई जाती, उस लाइन को घुमा के दे दे, वो हमारी कोई गलती नहीं होती, आपको समझना भी पड़ता है। पका पकाया मिल जाता है, सिर्फ खाने की देरी है, ऐसा नहीं होगा। कंपटीशन का लेवल बहुत बढ़ चुका है अब, ये पक्का पकाया वाला बहुत पहले था, है ना। <clears throat> पेपर टफ किसे बोलते हैं? पेपर इजी ही आता है। टफ का मतलब है लैंग्वेज को थोड़ा सा इधर उधर किया नहीं, बच्चे ने दिमाग लगाना है नहीं, क्योंकि उसको तो पक्का पका खाने की आदत जो हो चुकी है, है ना। तो देखो थोड़ा सा दिमाग लगाते ही पेपर क्लियर हो जाते हैं, टफ वगैरह कुछ नहीं होता, बस तैयारी पूरी रखनी है और पेपर में दिमाग सिर्फ पेपर में ही होना चाहिए। आपका किसके साथ ब्रेकअप चल रहा है, किसके साथ में आपकी लड़ाई चल रही है, वो सब एग्जाम के टाइम पे साइड में रख देना। और सिर्फ एक घंटे की तो बात है, उसके बाद में जो भी हुआ है वो सारे वापस आ जाएंगे। एक बार एग्जाम क्लियर करो, सब के सब आपके कदमों में मिलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में स्थायी मेमोरी या फिर परमानेंट मेमोरी या फिर नॉन वोलेटाइल, बार बार बोल रही हूँ वर्ड भूल मत जाना। नॉन वोलेटाइल के लिए किन वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है, मतलब जिसमें डेटा आपका परमानेंट स्टोर हो जाए जब तक आप उसको डिलीट ना करें। तो floppy disk, hard disk, optical disk या इनमें सभी में? बिल्कुल ये हैं जरूर आपकी हेल्पर या फिर सहायक, लेकिन इन सब के अंदर डेटा परमानेंट स्टोर हो जाता है, तो आप, आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखें, रैम इस प्रकार की मेमोरी है, इसकी नहीं किस प्रकार की है, रैम किस प्रकार की मेमोरी है?
क्या बाहरी मेमोरी है, क्या सहायक मेमोरी है? तो ये तो सेम ही बात हो गई ना, बाहर से प्रोवाइड करवाई गई मेमोरी ही सहायक मेमोरी कहलाती है। क्या मुख्य मेमोरी है या भीतरी मेमोरी है? <clears throat> अब इसमें बताना है मुख्य मेमोरी और भीतरी मेमोरी। तो आपकी जो रैम है वो मुख्य मेमोरी है। मुख्य मेमोरी में कौन सी आती है आपकी? रैम एंड रोम। तो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही हो जाता है। देखो इसमें आप भीतरी मेमोरी भी कर सकते हो क्योंकि ये इंटरनल होती है। ऑप्शन ए और बी दोनों का ऑप्शन, अगर सी और डी आए ना तो आपके दोनों सही हो जाते हैं। सुपर कम्प्यूटर के फ्लॉपी की क्षमता होती है, जो आपका सुपर कम्प्यूटर है उसकी अंदर जो फ्लॉपी होती है उसकी क्षमता क्या होती है, ये मैंने बताया था। क्या 500 एमबी, 600, 750 या 900, क्या बताया था मैंने? अगर क्लास ली हो तो उसमें ध्यान से देखना, मैंने बताया था सुपर कंप्यूटर की जो फ्लॉपी डिस्क होती है, फ्लॉपी होती है उसके अंदर प्रोवाइडेड करवाई हुई, उसकी क्षमता आपकी 500 की होती है, 500 एमबी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है अपना, हार्ड डिस्क ड्राइव को किस प्रकार का स्टोरेज माना जाता है? जो आपका हार्ड डिस्क ड्राइव है उसको किस प्रकार का स्टोरेज मानते हैं? फ्लैश मतलब क्षण भर के लिए उसके अंदर डेटा होता है, नॉन वॉलेटाइल होता है, टेम्परेरी होता है या नॉन परमानेंट होता है। देखो अभी अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिखाऊं आपको, अब एक देख लिया ये क्वेश्चन, नाम देखो, floppy disk, hard disk, optical disk. ये क्या है? हार्ड डिस्क, ठीक है। हार्ड डिस्क ड्राइव को किस प्रकार का स्टोरेज माना जाता है? देखो क्वेश्चन सिर्फ लैंग्वेज चेंज हुई है, एक में ऑप्शन में नाम दे दिया, एक का क्वेश्चन में नाम दे दिया, बल्कि क्वेश्चन आपका एक ही है। तो बताओ हार्ड डिस्क आपकी क्या है? बिल्कुल आपकी नॉन वोलेटाइल है, इसमें डेटा आपका परमानेंट स्टोर हो जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन कौन सा कंप्यूटर का बिल्ट इन मेमोरी है? निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर का बिल्ट इन मेमोरी है? मतलब परमानेंट मेमोरी की बात हो रही है यहाँ, या फिर बोले जो जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास हो या न हो उसके अंदर डेटा आपका स्टोर हो जाए, उस मेमोरी की बात होती है। बिल्ट इन मेमोरी है तो स्टोरेबल मेमोरी की बात हो रही है। तो आपकी स्टोरेबल मेमोरी कौन सी है? रोम है। रैम का तो मैंने बताया इसमें सिर्फ तब तक चलता है जब तक आप इसमें कोई काम कर रहे हैं। और पी रोम और ईपी रोम किसके पार्ट है? आपके रोम के पार्ट है। तो आपको जब मेमोरी के बारे में, अकेला मेमोरी के बारे में पूछा जाए तो आपका रैम और रोम में से होगा, और यहाँ पूछा आपको बिल्ट इन मेमोरी, तो बिल्ट इन मेमोरी आपको रोम को बोलते हैं।
ये लाइन आप अपने नोट्स लिखे हैं उनमें एक लिख लेना कि रोम को, रोम को बिल्ट इन मेमोरी भी कहा जाता है। ठीक है, ये लाइन लिख लीजिए अपने नोट्स में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अपना क्वेश्चन है फ्लैश क्या है। देखो तीसरी या चौथी बार आ रही है ये चीज आपकी। फ्लैश क्या है? फ्लैश का मतलब क्या होता है? थोड़ी देर के लिए उसमें डेटा का आना, मतलब एक लाइट की तरह उसमें डेटा का आना। तो क्या वो सॉफ्टवेयर है, क्या वो हार्डवेयर है, क्या वो रोम है, या फिर वो आपकी रैम है? तो फ्लैश का मैंने एग्जांपल किस में दिया था आपको, जब मैं रैम और रोम पढ़ा रही थी तो मैंने रैम के अंदर आपको फ्लैश का एग्जाम्पल दिया था। तो आपका यहाँ ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है, रैम। देखो ये मैंने नोट्स बनवाए उनमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं। सेल फोन में किस प्रकार का स्टोरेज डिवाइस यूज किया जाता है? सेल फोन में, सेल फोन में कैसा डिवाइस होता है भाई? केस के बारे में चलो इसमें क्वेश्चन में पढ़े तो साथ में देखो, केस मेमोरी मैंने बताया था, या फिर इसको कैसे मेमोरी भी बोलते हैं, कैसे मेमोरी, कंफ्यूज मत हो जाना इस नाम में, केस मेमोरी और कैसे मेमोरी। कैश मेमोरी मैंने क्या बताया था, आपका रैम और सीपीयू के बीच में काम करने वाला एक सिस्टम होता है, उसको हम कैश मेमोरी भी बोलते हैं। ठीक है, बफर सिस्टम में थोड़ा सा रुकावट आना, मैंने बोल, अपन बोलते नहीं है मैम आपकी क्लास में बफरिंग हो रही है, मतलब थोड़ा सिस्टम में या फिर आपकी क्लास वगैरह में डिस्टर्बेंस होना, वो आपका बफरिंग में आ जाता है। रोम रीड ओनली मेमोरी। तो आपका जो सेल फोन है, सेल फोन में कैसा डेटा होता है, मतलब कैसा स्टोरेज डिवाइस यूज किया जाता है, तो आपके फोन में फ्लैश मेमोरी डिवाइस, वो फ्लैश मेमोरी यूज किया जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आया हुआ है भाई सीजीएल के अंदर। अगला क्वेश्चन, इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है? इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है?
प्राइमरी स्टोरेज है, सेकेंडरी है, ऑक्सिलरी है, वर्चुअल है। अब सेकेंडरी और ऑक्सिलरी तो एक ही चीज है, नोट्स में लिखवाई है, तो क्या हो जाएगा आपका? प्राइमरी हो जाता है। क्या हो जाता है? Primary storage. इंटरनल जो पहले से मौजूद हो उसको क्या बोलते हैं? इंटरनल बोलते हैं। तो आपका जो इंटरनल स्टोरेज है वो क्या हो जाएगा? प्राइमरी स्टोरेज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, सीपीयू की संसाधना शक्ति को बढ़ाने के लिए सीपीयू रैम के बीच में कौन सा माध्यम प्रयुक्त किया जाता है? ये चीज मैंने अभी भी बताई है। देखो मैंने क्या बताया था कि जो आपकी रैम होती है, रैम की स्पीड कम होती है, मतलब इतनी भी कम नहीं होती, लेकिन सीपीयू जिस हिसाब स्पीड से काम करता है उसके कंपैरिजन में रैम की स्पीड कम होती है। लेकिन अगर सीपीयू कोई काम कर रहा है तो उसको टाइम पर जो सीपीयू को बार बार डेटा चाहिए वो डेटा टाइम पर नहीं मिलेगी तो क्या आएगी, आपकी बफरिंग होने लगेगी, डिस्टर्बेंस हो जाएगा काम में, है ना। तो उस सब दिक्कत को रोकने के लिए इनके बीच में किस चीज़ का यूज लिया जाता है या फिर बोले किसकी हेल्प ली जाती है। तो मैंने क्या बताया था आपको, क्या वो वर्चुअल बताया था, क्या फ्लैश बताया था, क्या कैसे बताया था? देखो यहाँ कैसे आ गया ना, तो आपका मैंने बोला कि कैसे का यूज होता है, फ्लैश का सिर्फ क्षण भर के लिए डेटा, वर्चुअल बिल्कुल नहीं, फिर आता है आपका इनमें से कोई नहीं, तो आपका कैसे मेमोरी हो जाता है यहाँ सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, किस मेमोरी में रखा डेटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? बार बार वही चीजें आ रही हैं, सिर्फ क्वेश्चन की लैंग्वेज इधर से उधर हो रही है। अब तक मेरा सर दर्द होने लग गया ये क्वेश्चन पढ़ पढ़ के, आपको भी टिप्स पे हो गए होंगे। किस मेमोरी में रखा डेटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? अभी आप मेरी क्लास देख रहे हैं फोन में, कंप्यूटर में, किसी में भी, लैपटॉप में, मान लीजिए आपकी लाइट चली जाती है या फिर आप इसको बंद कर देते हैं, उसके बाद मतलब इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास होना बंद हो जाती है, आप फ़ोन को शट डाउन कर देते हैं, मतलब पूरा बैक करके शट डाउन कर देते हैं, या फिर आप मान लीजिए चलते चलते आपका फ़ोन बैटरी डाउन होने की वजह से स्विच ऑफ हो जाता है, <clears throat> ठीक है। तो स्विच ऑफ होते ही आपको जब वापस स्विच ऑन करोगे तो क्लास के लिए वापस आपको अपना यूट्यूब खोलना पड़ेगा, फिर डालना पड़ेगा कंप्यूटर बाय Monika Ma'am या फिर career bnao कंप्यूटर क्लासेस, ठीक है। तब जाके आपको मेरी क्लास फिर मिलेगी, उनमें से देखोगे भाई आज ग्यारहवीं है, बारहवीं क्लास है, वो आप सर्च करोगे, ठीक है। उसके बाद में वापस से आपको वो क्लास चलानी होगी। तो मतलब आपकी जैसे ही लाइट गई सारा काम आपको वापस करना पड़ेगा, सारा डेटा इरेज हो जाता है। तो ऐसी कौन सी मेमोरी है, ऐसी कौन सी मेमोरी होती है जिसके अंदर आप हाल ही में काम कर रहे हैं, लाइट जाने के बाद में वो सारा डेटा इरेज हो जाता है? तो बिल्कुल वो आपका हो जाता है रैम।
क्या हो जाता है? रैम। ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कॉम्पैक्ट डिस्क सीडी को और किस नाम से भी जानते हैं? आपकी जो सीडी है, सीडी की फुल फॉर्म दे रखी है कॉम्पैक्ट डिस्क। कॉम्पैक्ट डिस्क को और किस नाम से जाना जाता है? ऑब्जेक्टिव डिस्क बिल्कुल नहीं, प्रोजेक्टर डिस्क नहीं। मैंने सीडी, डीवीडी ये सब आपको बीआरडी, सीडी, डीवीडी, बीआरडी ये किसके एग्जाम्पल में दिया था? मैंने बोला था आपका एक मैग्नेटिक डिस्क होता है, एक आपका ऑप्टिकल होता है और एक अदर होता है। बोला था मैग्नेटिक में हमने रैम रोम को रख दिया था, ऑप्टिकल में सीडी, डीवीडी या बीआरडी को रखा था, अदर में अपन ने किसको रखा था? पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड, इनको अपन ने अदर में रखा था। तो सीडी और डीवीडी को मैंने किसका एग्जाम्पल बताया था आपको? मैंने कहा था आपका ऑप्टिकल डिस्क का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पूछा है कि सीडी को और किस नाम से भी जान सकते हैं, तो बिल्कुल सीडी को हम ऑप्टिकल डिस्क से जान सकते हैं, क्योंकि ऑप्टिकल डिस्क का ही तो मैंने बताया था कि ऑप्टिकल डिस्क में कौन कौन से आते हैं, तो सीडी आपकी ऑप्टिकल डिस्क हो जाती है, ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। अब तक आपको मैंने कितने क्वेश्चन करवा दिए? लगभग परसों की क्लास में मैंने करवाए थे लगभग शायद पंद्रह क्वेश्चन थे, पंद्रह या बीस क्वेश्चन थे। फिर कल की क्लास में थे पंद्रह बीस क्वेश्चन। कल कितने थे? दस थे क्या? दस या पंद्रह थे, मतलब आप एवरेज लेके चलो पच्चीस क्वेश्चन थे, पच्चीस पच्चीस अब करवा दिए, टोटल कितने हो गए? पचास। कितने हो गए? पचास क्वेश्चन। एक चैप्टर से पचास क्वेश्चन, मतलब कंप्यूटर है भाई, जीके नहीं है कि कुछ भी बना लो। कंप्यूटर में कॉन्सेप्ट पर्टिकुलर होते हैं कि भाई ये चीज है, इसी से क्वेश्चन आएगा। इसमें ये नहीं बताएंगे कि भाई ऑप्टिकल डिस्क को बनाने की प्रोसेस बताइए, ये नहीं आता आप लोगों को। आप लोग कोई कंप्यूटर में इंजीनियरिंग नहीं कर रहे हो, है ना। आपको सिर्फ कंपटीशन लेवल के लिए पढ़ना है। कंपटीशन के हिसाब से जितने भी एग्जाम में, ऐसे नहीं बोल रही मैं दिल्ली पुलिस में, आपके सीजीएल में, दिल्ली पुलिस में, बैंकिंग में, इन सब में जितने भी क्वेश्चंस आए थे इस चैप्टर से रिलेटेड, वो मैं आपके सामने लेके आ गई हूँ। I hope आप साथ साथ में ये क्वेश्चंस कर रहे हैं। इसी के साथ मैं आपको एक और बात बता दूं, आपका दिल्ली पुलिस का नोटिफिकेशन आ गया है, दिल्ली पुलिस का नोटिफिकेशन आ गया है, एग्ज़ाम डेट आपकी दे दी गई है। इसके अलावा आपको जो एमटीएस की तैयारी कर रहे थे, एमटीएस दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल, कांस्टेबल की एग्ज़ाम डेट आ गई आपकी, दिसंबर में एग्ज़ाम है, है ना, दिसंबर में एग्ज़ाम है शायद, और आपकी एमटीएस की भी डेट आ गई है। तो अभी क्या करना है, टाइम है नहीं बिल्कुल भी। कब से है? नवंबर दिल्ली पुलिस की, हाँ जी, आपकी दिल्ली पुलिस की चौदह, सोलह, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, ये तो दिल्ली पुलिस की है नवंबर में। इसके अलावा एक, चार, पाँच ये हैं दिसंबर में। आपका अभी क्या चल रहा है, जून, ठीक है, आधा जून जा चुका है, आपके पास बचा है जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। तो आपका जुलाई, अगस्त और सितंबर आधा, मतलब ढाई महीने के अंदर सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए। सिर्फ कम्प्यूटर का नहीं, सारे सब्जेक्ट्स का, जीके का, कम्प्यूटर का, रीजनिंग का, मैथ का कॉन्सेप्ट एक बार क्लियर हो जाना चाहिए। बाद में बचता है आपके पास आधा सितंबर और अक्टूबर। इसमें क्या करना है आपको, वो सारा का सारा कंटेंट रिपीट करना है, मतलब एक बार रिवीजन और हो जाना चाहिए। और कंप्यूटर का तो एग्जाम तक भाई जितना मैं करवा रही हूँ उसका बार बार रिवीजन करो कि एग्जाम तक आपका कंप्यूटर है तीन या चार बार रिवाइज हो जाए। और जितने भी क्वेश्चन मैं साथ में करवा रही हूँ क्वेश्चन, इसके अलावा आप लोग भी जितने भी क्वेश्चन इसके प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं वो लगाते रहिए, सिर्फ कंप्यूटर के नहीं, सारे जीके के, मैथ के, रीजनिंग के जितने भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में आए हैं वो लगा लीजिएगा। साथ में आपकी एमटीएस की भी पोस्ट आ चुकी है, एमटीएस की आपकी फेब में है छः, सात, आठ, बारह, तेरह, पंद्रह, सोलह और उन्नीस फेब, ठीक है। फरवरी में आपकी फिर से एमटीएस की एग्जाम तो अभी चल रही है ना, अभी चालू है एग्जाम। अब फरवरी में आपके एमटीएस की एग्जाम फिर से आ गई है भाई, जिसका पेपर अच्छा नहीं हुआ या फिर लग रहा है कि भाई कम चांसेज है, वो फिर से लग जाना, जिसका टारगेट भाई एमटीएस है। और देखो अपनी क्लास टाइम पे लो, फ्री की क्लास है, कोई पैसे भी नहीं चार्ज करे। किसी किसी को डाउट रहता है कि कमेंट वगैरह आता है मैम इसका कोर्स खरीदेंगे तो कितने रुपए, कोई पैसे नहीं लग रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, फायदा उठाइए क्लासों का। आप कोर्स, मैंने देखो नोट्स, अपने नोट्स देखे हैं जो मैं आपको प्रोवाइड कर, करवा रही हूँ, आप खुद देख लीजिएगा, मेरा बोलने से आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, लेकिन आप खुद देख लीजिएगा। कोचिंग्स के कंटेंट से मिला के हमारा कंटेंट देखना आप, उनसे आपको ज़्यादा ही मिलेगा, कम नहीं मिलेगा।
इसीलिए मैंने बोला था अगर कोई नया नया फील्ड में उतरता है तो हम लोग ये सोचते हैं कि ये तो नया है, इसको क्या आता है। भाई नया वो उतरता है जिसको पता है कि भाई और टीचर्स कहाँ गलती कर रहे हैं, कहाँ कमी छोड़ रहे हैं, वो कमी पूरी करने के लिए वो नया बंदा उतरता है, है ना। तो और कोचिंग्स के नोट्स से हमारे आपको 20 मिलेंगे, 19 नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसके अलावा अगर किसी के पास भाई पैसे वैसे ज़्यादा हैं तो हम आपको फ़ोन पे नंबर दे देंगे अपने, उस पर कर देना, फालतू में कहीं और लगाओगे। किसी को आप हज़ार दे रहे हो तो हमें 500 दे देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपको ऐसे तसल्ली मिलती है ना कि पैसे दे के ज़्यादा अच्छा पढ़ा जाता है तो कोई बात नहीं है, हम मना नहीं करेंगे, गुरु दक्षिणा समझ के ले लेंगे, ठीक है। तो आपको है ना सारी क्लासें मिल रही हैं टाइम पे। आपकी जीके की क्लास, जीके की क्लास, मैथ की क्लास, हिंदी की क्लास आ रही है और मेरी कम्प्यूटर की क्लास आ रही है ना। तो आपकी जीके की और मैथ की क्लास, मैथ की क्लास सुबह भी होती है 8 बजे और शाम को कितने बजे होती है मैथ की क्लास? नहीं होती। मैथ की क्लास सुबह होती है आपकी, ठीक है, और आपकी जीके की शाम को 8 बजे से होती है। सुबह 8 बजे मैथ की होती है और शाम को 8 बजे जीके की होती है, और मेरी शाम को 4 बजे होती है कम्प्यूटर की क्लास, है ना। 9 बजे सर, सॉरी सर ने टाइम चेंज कर दिया, 9 बजे कर दिया है जीके का, ठीक है। तो 9 बजे होती है आपकी जीके की क्लास, 9 बजे जीके होती है सुबह, मॉर्निंग में आपकी 8 बजे मैथ की हो जाती है और इवनिंग में 4 बजे कंप्यूटर की क्लास हो जाती है। देखो फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट चल रहा है, फालतू के मैं फालतू में टाइम वेस्ट मत करो और फटाफट अपना कोर्स कंप्लीट करो। इधर उधर मुंह डालने से कुछ नहीं होगा। आप 2 दिन इसकी क्लास लोगे, 2 दिन उसकी लोगे, टाइम वेस्ट होगा। एक एक प्लेटफॉर्म पकड़ लीजिए, हमारा पकड़ो, किसी और का पकड़ो, किसी का भी पकड़ो, पर प्लेटफॉर्म अपना पर्टिकुलर पकड़ के तैयारी करना शुरू कर दो। अब टाइम नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। अब अपन को सिलेक्शन लेके यहाँ मिठाई लेकर ही आना है। जिसने सिलेक्शन दिया हम मिठाई ज़रूर खाएंगे अपने यहाँ बुला के, स्टूडियो में बुला के, और उसको भी अपनी क्लास में एक बार लेके आएंगे, ठीक है। उम्मीद है आप लोग अच्छे से कर रहे होंगे और एकदम अच्छे से मेहनत, और जिसमें भाई अभी तक तैयारी शुरू नहीं की है वो आज से कर देना, अभी टाइम नहीं है ज़्यादा, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही बने रहिए, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए।